अस्सलामुअलैकुम। चलिए बनाते हैं खीर, पर वो चावल वाली खीर नहीं जो आप जानते हैं। मैं बनाने जा रही हूँ बिल्कुल अलग खीर, जो चावल से नहीं sukhi roti से बनती है। तो ये मैं ली हूँ तीन रोटी है, इसे मैंने पंखे की हवा में सुखा लिए थे दो से तीन दिन। अब ये अच्छी तरह से कुरकुरे हो गई थी तो इसे तोड़ दिए हैं छोटे छोटे टुकड़ों में। तो ये देखिए, इसे इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। अब हम एक एक बर्तन में नीम गर्म पानी लेंगे और उसमें इन सारी रोटियों को डालकर हम अच्छी तरह से इसे वॉश करेंगे। देखिए, मैं सारे को अच्छी तरह से डुबो ली हूँ और इसे अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। तो ये देखिए, मैं रोटियों को अच्छी तरह से वॉश कर ली हूँ और ये थोड़ा नरम पड़ गई है। अब चलिए हम इसकी खीर बनाना शुरू करते हैं। बहुत ही लाजवाब खीर बनके तैयार होगी। अब एक पतीले में हम एक लीटर फुल क्रीम दूध लेंगे। आप कोई सा भी दूध ले सकते हैं। ये दूध पहले से ही मैं उबाल कर रखी थी। अगर आपके कच्चे दूध हो तो आप पहले उसे उबाल लें। अब इसमें हम रोटी को डाल देंगे। मैं सारी रोटियों को इस पर डाल दी हूँ और लो फ्लेम पर इसे हम हल्का हल्का चम्मच चलाते हुए इसे हम पकाएंगे। ये धीरे धीरे रोटियाँ अच्छी तरह से नर्म होकर दूध के साथ घुलना शुरू हो जाएगी। तो ये देखिए, ये हल्का हल्का सा नर्म होना शुरू हो गई है। इसे इसी तरह हम चम्मच चलाते रहेंगे। ये देखिए, ये लगभग तैयार होने में है और आप देख रहे होंगे कि ये कितनी मज़ेदार सी danedar Kheer जैसी लग रही है। और यकीन मानिए, ये बहुत ही मज़े की बनती है। जितनी डिलीशियस दिख रही है उतनी ही डिलीशियस खाने में भी लगती है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करिएगा। अब इसमें हम डालेंगे तीन हरी इलायची को बीच में इस तरह से तोड़कर। अब इसे हम दो तीन मिनट के लिए हरी इलायची के साथ अच्छी तरह से पका लेंगे। इसे पकते हुए दो तीन मिनट हो चुके हैं। अब इस कप से मैं इसमें ले रही हूँ एक कप भरकर चीनी। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे हम पाँच छः मिनट के लिए खूब अच्छी तरह से पका लेंगे ताकि चीनी अच्छी तरह से मेल्ट हो सके। चीनी अच्छी तरह से मेल्ट हो चुकी है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़े से किशमिश।
और साथ ही इसके हम डालेंगे थोड़े छुहारे। आप अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करके गैस को बंद कर लेंगे। तो ये अच्छी तरह से तैयार है। चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं।
सर देख लिए देख
तो लीजिए, एकदम दानेदार सी roti ki kheer बनके तैयार है। इसे बनाना बेहद ही आसान है। आप इस मेथड से इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और क्या आपने कभी roti ki kheer खाई है? हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें। तो फिर मिलते हैं अगली रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।